यग्य का पहला विधानी है कि किसी को शत्रू नहीं माना जाता तब यग्य फली भूत होता है अजात शत्रवा किसी को शत्रू नहीं मानना द्वेश मत करना घ्रणा नहीं रखी जाएगी आलस से नहीं हो सकता यग्य फली भूत अब होगा जब आप शत्रूता मिटाएं अब शत्रुता कम मिठती है परदोश दर्शन का अभाव किसी में दोश मत देखिए बहुत दोश देखोंगे जब दूसरे में तो वो दोश आप में आते जाएंगे वो वृत्ति आपकी बन जाएगी उसके दोश तो उसमें हैं पर उसकी भावना आप में बैठिए आपने वही ग आतेहकर्ण में दुरुगुन संचे की भावना बनते जाएगे हम जिसे शत्रु मानते हैं जिसके प्रति हम गलानी और गृणा रखते हैं पताने वह कितना शत्रु राम जाने पर वो शत्रुता हमें कितना दुखी करती है गृणा से किसी दूसरे का तो कभी अनर्थ नहीं होता है सचतो है इंफेक्शन हो जाता है गृणा से बड़ा तो कोई इंफेक्शन नहीं है जैलेसी तो बहुत बड़ा इंफेक्शन है असु या इरिशा से बड़ा कोई इंफेक्शन हो सकता है बहुत बड़ी हानी है कि आपके अंतहकर्ण में इरिशा बनी रहे द्वेश बना रहे ग्रुणा बनी रहे और इससे क्या होता है हिंसक भावाता है दूसरे का अहित करने का मन बनता है कि इनका अहित कर दो कि अब हिंसक बन जाते हैं